न बाटो राम को मेरे प्रभु श्री राम सबके हैं।
राजनीति का ककहरा सीख रही हैं आप?
ए ककहरा अब एक क तक नहीं पहुंचे हैं, टाइम है।
बस हाँ, मीन्स एबीसीडी राजनीति का। हाँ। हाँ।
<laughs> टाइम है अभी। बड़े सपने देखने चाहिए हर किसी को, आप नहीं देखते?
हाँ। नहीं तो सांसद है, सांसद मिलके चुनते हैं एक नेता को जो प्रधानमंत्री बनता है।
हाँ, बनेंगे ना प्रधानमंत्री।
अच्छा।
हम्म, बम बम बोल रहा है काशी। <laughs> अ, बहुत ही अ, खुशी की बात है ये।
अच्छा। आ, हमारे साथ बात करने के लिए भोजपुरी की अ, बेहद फेमस एक्ट्रेस अक्षरा सिंह मौजूद हैं। आइए अक्षरा सिंह से बात करते हैं। अक्षरा जी, अ, रामलला पधार चुके हैं अयोध्या में। अ, कैसी आपकी तैयारी रहती बतौर संग- संगीतकार? ये ऐसी सूचना मिली थी कि उस टाइम आपने तमाम संगीत से ही अपने राम की सेवा करना शुरू कर दिया था।
UP Tak, UP Tak देख रहे सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम।
हम्म।
और अ, मैंने बहुत ही सुंदर गीत अ, अ, लाया, राम सबके हैं।
हम्म,
अ, सब अलग-अलग गीत गा रहे थे, बट अ, मुझे ऐसा लगता है कि you know जहाँ इंसान you know इंसान को तो नहीं छोड़ता है, पर कहीं ना कहीं भगवान पे भी लोग आजकल सोशल मीडिया के जरिए हमला करने में लगे हैं। कभी कोई कुछ बोलता है, कभी कोई कुछ बोलता है।
हम्म, हम्म,
मुझे लगता है मानसिक रूप से बीमार हो चुके हैं लोग कि अब भगवान को भी टारगेट कर रहे हैं सब।
हम्म,
तो उस पर ये गीत हम लोग लेके आए थे, जिसको मत-, मनोज मतलबी जी ने लिखा है, घुंगरू म्यूजिक, अ, अ, घुंगरू जी ने किया है, और अ, बहुत ही सुंदर गीत।
हम्म,
न बाटो राम को मेरे प्रभु श्री राम सबके हैं, न बाटो राम को मेरे प्रभु श्री राम सबके हैं। ये गीत लाया था और लोगों का भरपूर प्यार मिला, आशीर्वाद मिला, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ।
हम्म। रामलला के दर्शन हुए?
जी, मैं एक रात पहले, अम, उस समय तो पट नहीं खुला था, लेकिन हाँ, और अ, मैं उसी शहर में थी, पूरा अयोध्या घूम घाम के एकदम संतों का आशीर्वाद लेकर, अ, भद्राचार्य जी का आशीर्वाद लेकर, जितने भी लोग थे सबसे मिल के, अम, बागेश्वर बाबा जी से मिलकर, अम, अ, सबके चरण स्पर्श करके मैं आई मुंबई, क्योंकि नेक्स्ट डे
हम्म। मीन्स 21 जनवरी को। अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बागेश्वर बाबा का जिक्र आपने किया, गोरखपुर में उनकी अ, सभा लगी थी, आप उसमें भी गई थी, तो बागेश्वर बाबा से कैसे कनेक्शन बना?
<laughs> जी। अब पूरी दुनिया उन्हें मानती है, एक अलग, you know, मुझे ऐसा लगता है कि धर्म की बात जो करे या जो ईश्वर से कनेक्ट करता है या जो भी दो शब्द अपनी अपनी बातें रखते हैं या कथा करते हैं या जो भी करते हैं, वो आई I mean mean, अभी के टाइम में बहुत ही अलग चीज है।
अच्छा। हम्म,
कम से कम वो कर तो रहे हैं, ये कितनी बड़ी बात है। तो हम सभी को उनके प्रति स्नेह हर हर किसी का बहुत ज्यादा है। वैसे ही मेरा भी है कि एक अलग प्रतीत होता है, मतलब उनसे मिलकर एक अलग ऊर्जा आती है, बहुत आशीर्वाद मिलता है।
हम्म, हम्म।
तो आ, मैं मैंने पूछा कि मैं गुरुजी मैं आ सकती हूँ क्या, और तो फिर मुझे वहाँ आने का मौका मिला, मैं मिली उनसे, गाना गाने का मौका मिला।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो ये बेहद बड़ी बात है। एक जो भी नाम मैंने अर्जित किया है उसमें अगर संतों का या बागेश्वर गुरु जी का या जो भी लोग हैं जो अपने से बड़े हैं, जो आज एक अलग लेवल पे हैं, उनका उनका आशीर्वाद मिलता है, तो ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
मतलब मैं सपने में भी कल्पना नहीं की थी कि मैं जाकर उनके मंच पर मैं दो लाइन गा पाऊंगी या उनका आशीर्वाद ले पाऊंगी। बेहद बड़ी बात है।
अच्छा, एक अगला सवाल है बनारस।
लाखों कलाकार हैं, लेकिन हर किसी को वो मौका नहीं मिलता है।
हाँ, हाँ। अगला सवाल बनारस से है।
हम्म।
ज्ञानवापी मामला आपको पता होगा, पट खुलने का आदेश हो गया है, पूजा भी आज हो गई है, क्या कहना चाहेंगे?
हाँ। हम बम बम बोल रहा है काशी। <laughs> आ, बहुत ही आ, खुशी की बात है ये, और आ, इस पे भी बहुत जल्द एक गीत लेकर आ रही हूँ।
अच्छा। अच्छा।
हम्म। अभी डिस्क्लोज नहीं करूंगी।
अच्छा, और नहीं नहीं, बिल्कुल वो एक्सक्लूसिव ही रहे आपके साथ। अ, प्रशांत किशोर के साथ सुराज कार्यक्रम में आप देखी गई थी, राजनीति में, राजनीतिक गलियारे में हलचल मच गई थी कि अक्षरा सिंह आ रही हैं राजनीति में, क्या कहना चाहेंगे?
हम्म, हम्म। जहाँ जाते हैं वहां हलचल होता है, सिर्फ राजनीति में क्या।
हम्म। हम्म।
<laughs> मैं आई मीन प्रशांत जी एक अलग विचारधारा लेकर चल रहे हैं और मुझसे बहुत बड़े हैं, उनसे बहुत कुछ सीखने को मिला मुझे।
हम्म।
और मुझे ऐसा लगता है कि मैं किसी पार्टी पॉलिटिक्स से नहीं जुड़ी थी, मैं अभी भी हूँ तो एक विचारधारा से जुड़ी हूँ।
राजनीति का ककहरा सीख रही हैं आप?
ए ककहरा?
बस, हाँ, मीन्स ए बी सी डी राजनीति का।
अब एक क तक नहीं पहुंचे हैं, टाइम है।
हाँ। हाँ।
<laughs> टाइम है अभी।
नहीं तो 2024 का इलेक्शन का बिगुल बज चुका है, क्या लगता है इस बार उतरना है कि इस बार उतरना है या अगले लोकसभा में?
नहीं, पर हर कुछ सीखना चाहिए ना। आप कब चाहते हैं उसी टाइम उतर जाएंगे।
आप बताइए, हमारे कहने से क्या।
नहीं, आप ही बता दीजिए।
हाँ, हालांकि
अभी मेरे दर्शक चाहते हैं कि मैं अभी और काम करूं, तो मैं अभी फिलहाल उस पर ही फोकस्ड हूँ।
अच्छा, नहीं तो राजनीतिक गलियारे में हलचल है कि 2024 में हम अक्षरा सिंह को मेकिंग इन एमपी देख रहे हैं, बतौर सांसद बनते हुए देख रहे हैं।
हम्म।
आप बताइए, इसका खंडन करिए या तो इस पर आप हरी झंडी दे दीजिए।
हाँ। <laughs> मैं छोटे-छोटे सपने नहीं देखती, मैं बहुत बड़ा-बड़ा कुछ देखती हूँ, क्या पता वो भी साकार हो जाए।
अच्छा। हम्म, बड़े सपने में जैसे?
बड़े सपने देखने चाहिए हर किसी को, आप नहीं देखते?
हाँ। नहीं तो सांसद है, सांसद मिलकर चुनते हैं एक नेता को जो प्रधानमंत्री बनता है।
हाँ, बनेंगे ना प्रधानमंत्री।
अच्छा, प्रधानमंत्री का आपने जिक्र है, नरेंद्र मोदी के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
हम्म, वो बहुत क्यूट है।
क्यूट हैं। अच्छा।
<laughs>
अ, तो आप थी अ, भोजपुरी की मशहूर अदाकारा akshara singh, जिन्होंने तमाम मुद्दों पर खुलकर बात किया। तो UP Tak के लिए रवि गुप्ता।